मुर्ता जी मैं आपको एक बात बताता हूँ मैं एक लीगल एडवाइज ले रहा हूँ हमने बंगाल में ये एडी वालों ने करीब तीन हजार करोड प्या इनका एटेज किया हुआ है अब ये पैसा गरीब आदमी का पैसा है किसी ने सिक्षक होने के लिए पैसा दिया किसी ने क्लार्क होने के लिए पैसा दिया वो सभी लोग जानते हैं वो एकदम सेड़ अप हो गया एकदम हाल छोड़ दिया हम जो देख रहे हैं टी एमसी के उपर बहुत लोग नाराज है क्योंकि ये सब बहुत अच्छे क्यार हो रहा है तो मैं जो लिगल एडवाईज रहे रहा हूँ तो मेरी इच्छा ये है अगर मुझे लिगल एडवाईज मिलेगी तो नई सरकार बनते ही जो भी कानूनी प्रावदान करना पड़ेगा कोई नियम बनाने पड़ेंगे तो मैं ये जो तीन हजार करोड रुपिया है जो गरीब लोगों का पैसा है और जिसने इस प्रकार का पैसा रिश्वत में दिया है उन सब को मैं वापिस पैसा करना चाहता हूँ तो आप पब्लिक में जुरू बताइए कि मोदी जी से मेरी फोन पर बात हुई है और उन्होंने कहा है कि बंगाल के लोग विश्वास करें कि जो ती तीन हजार करोड रुपिया इडी ने कटेश किया हुआ है वो तीन हजार करोड रुपिया गरीबों का पैसा है बंगाल के और वो उनको वापिस देने के लिए कोई रास्ता में खो जूँगा यह जुरू बताइए आप लोगों को